हेलो दोस्तों, मध्य प्रदेश की हाई प्रोफाइल सीटों में शुमार गुना-शिवपुरी लोकसभा सीट पर BJP और कांग्रेस के प्रत्याशियों ने चुनावी ब्यौरा पेश कर दिया है। लोकसभा चुनाव के लिए चुनाव आयोग ने एक प्रत्याशी द्वारा चुनावी खर्च के रूप में पचानवे लाख रुपए की अधिकतम राशि तय की थी। ज्योतिरादित्य सिंधिया और यादवेंद्र सिंह ने लोकसभा चुनाव में हुए खर्च का लेखा जोखा प्रस्तुत कर दिया है, जिसके मुताबिक यादवेंद्र सिंह ने सिंधिया से 10 गुना कम खर्चा किया है। वहीं भाजपा प्रत्याशी ज्योतिरादित्य सिंधिया ने 26 अप्रैल से लेकर अंतिम दिन तक इकहत्तर लाख बयासी हजार सात सौ अस्सी रुपये का खर्च दिखाया है। सिंधिया ने रैली में वाहन हेलीपैड, मंच टेंट, कूलर पानी, टैंकर फूलमाला समेत अन्य सामग्री पर खर्च दर्शाया है। चुनावी खर्च में वीआईपी मूवमेंट के लिए बनाए गए दो हेलीपैड का भी खर्च जोड़ा गया है। बता दें कि BJP प्रत्याशी ज्योतिरादित्य सिंधिया के लिए अमित शाह और योगी आदित्यनाथ ने जनसभाएं की थीं। संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत गुना, शिवपुरी, अशोकनगर में नुक्कड़ सभाएं भी आयोजित की गई थीं, जिनका ब्यौरा भी ज्योतिरादित्य सिंधिया द्वारा दिया गया है। वहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया के सामने चुनावी मैदान में उतरे कांग्रेस प्रत्याशी यादवेंद्र सिंह ने भी चुनावी खर्च का लेखा जोखा पेश किया है। यादवेंद्र सिंह ने चुनाव में सात लाख नब्बे हजार आठ सौ तेरह रुपये खर्च किए हैं। चुनाव में उपयोग किए गए वाहन, कार्यालय, रैली पर खर्च को दर्शाया गया है। यादवेंद्र सिंह का चुनावी खर्च सिंधिया के मुकाबले में दस गुना कम खर्च किया है। यादवेंद्र के पक्ष में किसी बड़े नेता ने चुनावी सभा भी नहीं की थी। वैसे दोस्तों, आपका पसंदीदा नेता कौन सा है? कमेंट करके जरूर बताएं।